दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि kidney stones एक बार निकलने के बाद भी या सर्जरी करने के बाद भी क्या दोबारा बन सकते हैं और क्यों बार बार बनते हैं। तो ये फैक्ट है दोस्तों, करीब 30% पॉपुलेशन में kidney stones दोबारा बन जाते हैं, इवन सर्जरी के बाद भी, या आपने दवाइयाँ इस्तेमाल की हैं और उससे आपका kidney stone निकल गया तो उसके बाद भी 30% लोगों में फिर से स्टोन्स डेवलप हो जाते हैं। अब ये stone डेवलप क्यों होते हैं, जैसे हमने पिछली वीडियो में बात की थी, आप ऊपर आई बटन में वो वीडियो भी देख सकते हैं, उसमें हमने बात की थी कि kidney stones कैसे बनते हैं। लेकिन यहाँ मैं आपको बता देता हूँ फिर भी थोड़ा सा ब्रीफ में। तो जनरली जब आपका जो पेशाब है या जो यूरिन है वो बहुत ज़्यादा कंसनट्रेट हो जाता है या गाढ़ा हो जाता है, तो जो वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं जैसे calcium oxalate है, uric acid है, ये बाहर निकलने चाहिए। तो वो अगर देर तक यूरिन के साथ kidney में रुके रहते हैं, वो कब रुकते हैं? जब आप पानी कम पीते हो। जब पानी कम पीते हो तो पेशाब कंसनट्रेट होता है। तो जब ये कंसनट्रेटेड यूरिन पेशाब के अंदर रुका रहता है, उसके अंदर जो सोलवेंट्स हैं वो kidney के अंदर रुके रहते हैं, तो फिर ये वहाँ पे kidney की परत बना लेते हैं। kidney के अंदर, kidney की अंदरूनी दीवार पे ये चिपकने लगते हैं, और जब ये चिपकने लगते हैं तो धीरे धीरे बार बार अगर ऐसा होता है तो फिर ये क्रिस्टल्स में बन जाते हैं और फिर क्रिस्टल्स ये stone में कन्वर्ट हो जाते हैं। लेकिन ये बार बार बनते क्यों हैं, इसके मुख्य कारण क्या हो सकते हैं? तो एक्चुअल में इसके कई सारे कारण हैं। इसमें आपके डाइटरी हैबिट्स भी हो सकता है। तो अगर आप ऐसा भोजन करते हैं जिनके अंदर oxalates की मात्रा ज़्यादा होती है, जैसे पालक हो गया, जैसे बीन्स हो गए, जैसे टमाटर हो गया, तो कैल्शियम ऑलरेडी आपके शरीर के अंदर है और बाहर से अगर आप अगर oxalate लेते हैं तो जब कैल्शियम और oxalate एक साथ मिलता है तब stone बनता है, अकेले कैल्शियम से stone नहीं बनता है। सिमिलरली जब आपके अंदर uric acid की मात्रा ज़्यादा हो जाती है, uric acid की मात्रा कब होती है ज़्यादा? या तो आप बहुत ज़्यादा मीठा खाते हैं या आप बहुत ज़्यादा एनिमल प्रोटीन खाते हैं, आप मांसाहारी हैं, आप बहुत ज़्यादा non vegetarian खाते हैं, आप अंडा खाते हैं, मछली खाते हैं, मीट खाते हैं, तो इन लोगों में जब ये प्रोटीन डाइजेस्ट होता है तो uric acid का ज़्यादा प्रोडक्शन होता है, तो इसके कारण आपके खून में uric acid की मात्रा बढ़ती है और जब uric acid पेशाब के अंदर जाता है तो ये वहाँ पे डिपॉजिट्स इसके जमा होने लगते हैं, तो फिर ये भी एक stone बनने का कारण होता है। उसके अलावा बार बार अगर इन्फेक्शन किसी को होता है तो उससे भी stone बनने का खतरा बढ़ जाता है, या किसी का पेशाब में बहुत ज़्यादा एल्कलाइन Medium हो जाता है तो वहाँ पे भी cystine टाइप के कुछ stone बन जाते हैं। उसके अलावा एक दोस्तों दूसरा कारण होता है, जेनेटिक कारण भी होता है, अनुवांशिक कारणों से भी stone बनती है। आपने देखा होगा कि एक घर में अगर किसी को stone है, किसी के माँ बाप को stone है, तो हो सकता है उनके माँ बाप को भी stones बनते रहे हों या उनके बच्चों को भी stones बने। तो जेनेटिक कारणों से या अनुवांशिक कारणों से भी stones बनते हैं, बट उसको दूर करने का साधन यही है कि आप डाइटरी हैबिट्स को कंट्रोल कर रखें रखें और पानी बहुत ज़्यादा पिएं, तो आप इसको बार बार बनने से रोक सकते हैं। उसके अलावा डायबिटिक पेशेंट्स, कुछ बीमारियां जो हैं, जैसे हमने बात की जो लोग मीठा खाते हैं ज़्यादा, उसी तरीके से जो शुगर है, अगर ज़्यादा शुगर होता है तो ये uric acid के प्रोडक्शन को ज़्यादा बढ़ा देता है, तो उससे uric acid stones बनने का ख़तरा बढ़ जाता है।
इसके अलावा दोस्तों जो लोग ज़्यादा नमक खाते हैं, जो नमक है, जो साल्ट है, उसके अंदर जो सोडियम क्लोराइड है वो कैल्शियम को प्रमोट करता है यूरिन के अंदर भेजने के लिए, और जब कैल्शियम वहाँ पे ज़्यादा होता है और साथ में उसको अगर ऑक्सलेट भी मिल जाता है तो फिर calcium oxalate या calcium phosphate की स्टोन्स वहाँ पे डेवलप हो जाते हैं। तो आप पानी अगर कम पीते हैं, आपका डाइटरी हैबिट अच्छा नहीं है, आप बहुत ज़्यादा जंक फूड खाते हैं, क्योंकि जंक फूड में बहुत ज़्यादा कैलोरीज होती हैं, वहाँ से आपको ग्लूकोज ज़्यादा मिलता है, नमक ज़्यादा होता है, आप मीठा बहुत ज़्यादा खाते हैं, आप रिफाइंड शुगर ज़्यादा खाते हैं, तो ये सब भी जो है बार बार kidney stones बनने का कारण बनते हैं। अगर आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं, क्योंकि जब एक्सरसाइज नहीं करते हैं तो ब्लड सर्कुलेशन कम होता है, तो अगर ब्लड सर्कुलेशन कम होता है तो उसके कारण से भी kidney का फिल्ट्रेशन रेट कम हो जाता है, तो ये भी एक कारण होता है स्टोन्स के बार बार बनने का। अब यह है कि इसको ठीक कैसे कर सकते हैं, तो जितने हमने ऊपर कारणों की बात की, अगर हम इन सबको हटा देते हैं तो आप स्टोन को बार बार बनने से रोक सकते हैं। आप हर घंटे एक गिलास पानी पिएँ, आप नॉनवेज खाना बंद कर दें, हरी सब्जियां ज़्यादा इस्तेमाल करें, पानी ज़्यादा पिएँ, जूस पिएँ, और जूस में भी वो जूस पिएँ जो थोड़ा खट्टा होता है, जैसे आपका सिट्रस फ्रूट्स हैं, जैसे लेमन है, ऑरेंज है, मौसमी है, बशर्ते उसमें आपने मीठा और नमक ना डाला हो तो ये आपकी kidney stones को डिज़ोल्व भी कर देता है, उसको बाहर निकाल देता है। और उसके अलावा आप एक्सरसाइज करें, जंक फूड ना खाएं। जब आप रेगुलर एक्सरसाइज करेंगे, वॉकिंग करेंगे, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा तो आपका kidney का फिल्ट्रेशन रेट बढ़ेगा, जिसकी वजह से स्टोन्स नहीं बनेंगी, और वो अगर बनेंगी भी तो आप पानी ज़्यादा पियेंगे तो उससे आप बाहर निकाल सकते हैं। तो दोस्तों अगली वीडियो हम बात करेंगे कि इन स्टोन्स को बिना सर्जरी के हम कैसे निकाल सकते हैं, कैसे तोड़ के दवाइयों के सहारे बाहर निकाल सकते हैं डेढ़ से दो महीने के अंदर ही। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, आपकी जानकारी भरा रहा हो, तो इसको शेयर ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर कर देना और चैनल को SUBSCRIBE करना नहीं भूलना। Thank you.